हेलो दोस्तों आज हम लेक्ट्र थ्रट को ही कंटिन्यू करते हैं कल टेक्निकल कैरण की वज़शस से मुझे इपीज पहीं छोड़ना पड़ा था उसके लिए में माज़रत खौह हूँ आज हम उसी को आगे continue करते हैं जहां तक पढ़ा था उससे आगे में आज continue करेंगे क्या पढ़ा था कल हमने पढ़ा था objective resolution मैं आपको रिवाइज थोड़ा बहुत करा था हूँ क्या किया था हमने कल कहां तक किया था उसके बाद आगे से फिर से हम अच्छे से पढ़ेंगे objective resolution दिया किसने था नहरू जी ने दिया था कब दिया था 1946 में दिया था objective resolution दिया किसने था नहरू जी ने दिया था कब दिया था 13 December 1946 था objective resolution हकीकत में क्या था नहरुजी ने ये बोला था कि आगे जब हमारी independent constitution होगी तो वो किस तरह की होनी चाहिए वही था objective resolution में ठीक पहली बात नहरुजी ने बोली थी कि हमारा इंडिया यानि हमारी constitution क्या होनी चाहिए independent होनी चाहिए sovereign होनी चाहिए republic होनी चाहिए किसके लिए जो भी हम future में काम करेंगी ठीक यहां तक मैंने आपको पड़ा आए था उसके बाद all British Union territories in India as well as other parts of India states as well as the other territories are willing to be constituted into independent sovereign India shall be the union of them जितने भी British Union territories थी और बाकी जो state थी वो अगर independent sovereign India में जाए होंगे तो सब को मिला के क्या नाम दिया जाएगा Union of them यह किसने पहला पाइंट था objective resolution में था और आगे third point क्या था कि boundary जो है क्या क्या बांडरी जो है जितने territories हैं जो British Union के territories हैं उनकी boundaries सैम रहेगी यह भी किस में बोला था resolution में बोला था नहरुजीन है और जो भी power यह हमारी का institution में जो भी power होगी वो कहां से निकाले जाएंगी वो लोगों से निकाले जाएंगी मतलब लोग जो चाहेंगे वही होगा यह बात उसके बाद हमारी का institution में जेस्टिस मिलेंगे कौन कौन से जेस्टिस मिलेंगे सोचल जेस्टिस भी मिलेगा एकनोमिक जेस्टिस भी मिलेगा और पोलिटिकल जेस्टिस भी मिलेगा और इसके साथ साथ प्रेडम आफ स्पीच में मिलेगा प्रेडम आफ एक्सप्रेशन भी मिलेगा और स्टेटस लेके चलना है। शिक्स पाइंट, सैवफ पाइंट क्या था? हमने इंटीगरिटी को मैंटेन करके रखना है। किस में बोला था? रेजुलेशन में ये बोला था, नहरुजी ने बोला था। ठीक, और सवरन राइट जमीन पर भी मिलेगा, पाने में भी मिलेगा, यवण कि हावा में भी, क्या मिलेगी? मिलेगा, सवरन राइट मिलेगा. मैंने बोला था, कल सवरन राइट क्या होता है, जिसने ये, मैं आप से एक रिक्वेस्ट करना चाहूंगा, कि जिसने पहले वाला lecture नहीं देखा है, प्लीज पहले आप थार्ड वाले लेक्चर को देखें पले लिस्ट में इंडियन करनेश्विशन के नाम से पले लिस्ट मैंने क्रेट की है आप पहले उसको देखो उसके बाद यहाँ न मैं आपको यहाँ रिवाई थोड़ा कर रहा हूं कि क्या क्या पढ़ा तो वहां मैंने डिटेल से आपको समझाया है सौरन क्या होते हैं सब कुछ मैंने वहां अच्छे से आपको बोला है मैं यापकर थोड़ा भाध हाई-लाइट करके बताउगा कि क्या क्या हमने कब पड़ा था उसके बाद एस्पान किया तो मेंटेन वॉर्ल्ड पीस and वल्फेर of mankind वॉर्ड पीस को मेंटेन रखना है वल्फेर of mankind के रखना है और इस Objective Resolution को Constituent Assembly ने कब अडॉप्ट किया था जैनुरी 22nd जैन 1947 को Objective Resolution को Constituent Assembly ने अडॉप्ट किया था Change by Independence Act Independence Act जब आया तो उसके बाद इसमें क्या-क्या Changes आई किसमें हमारी इसमें चैंजिस क्या-क्या आई क्या परने हमें Prince State, Hoer State, City अवे फ्रम दे कन्चिवांट Assembly जैना Assembly on 28th April 1946 को 1947 को जितनी भी कौन Prince Lee State थी जो दे कन्चिवांट Assembly से बहार रही थी वो सब इसमें कन्चिवांट Assembly में क्या हुई थी जाए नहीं हुई थी यहीं सिक्सिटेट वैर दा पार्ट अदा Assembly और यहीं सब भी नहीं हुई थी मैंसे सिक्सिटेट क्या बनी थी कन्चिवांट Assembly का एक हिसा बनी थी उसके बाद मैंने बोला था कि मांट बेटम परलान के वज़ें से हामने इंडिया और पाकिस्तान का भटवारा हुआ था पार्टेशन इंडिया और पाकिस्तान की पार्टेशन हुई थी कब मांट बेटम परलान आया था थर्ड जून 1947 को आया था ठीक यह रखना याद चेंज बाइट है ने चेंज बाइट इन एसेंबली अब कनिस्टमेट एसेंबली में क्या क्या चेंज आई किसे इंडियन इंडिबेडनेंस एक्ट की वज़े से है दे एसेंबली बीकम फुली सावरन दो काम करेंगे कौन कौन से making of the constitution for free India and enacting the ordinary love for the country यह दो काम करेंगे उसके when are the constitution assembly meet as a constitution body cheered by Dr. Rajinder Parashad जब यह constitution assembly as a constitution body काम करेंगे तो ताब कौन प्रजाइड करेंगा चेर्मेन कौन होगा Dr. Rajinder Parashad जी और जब यह legislative का काम करेंगे तो तब क्या होगे जीवी मौलन कर क्या होगे चेर्मेन होगे और यहां से पता चलता है कि legislative body legislative body मतलब जहां से हमारे कानून बते हैं act बनते है rules and regulation जहां से हमें तैयार होते हैं तो वह कहां बनते हैं हमारे legislative parliament में लोकसभा राजेसभा में और यह जो डाल सकते हैं कि first speaker of the लोकसभा जीवी मौलन कर उसके बाद the two function continue till November 26,1947 यह दोनों काम कब तक continue रहे 26 November 1909 तक दोनों यह काम continue रहे जब तक हमारे constitution को बनाने का काम खतम हो तक यह दोनों काम continue होए उसके बाद अब यह Indian Independence Act के वाज़ा से इसमेली में जो टोटल मेंबर थे उनकी strength क्या होई थी कम होती पहले कितने थे 389 थे अब कितने रहे 299 और British province में कितने थे 296 अब कितने रहे 229 और पनिसिल स्टेट में कितने थे 93 अब कितने रहे 70 यह याद रखना अधर function क्या रहते इसमेली का ही काम जा रहे थे मई 1949 को यानी मई 1909 को कामन वेल्थ गया था उसके बहुत अड़ाप्टे नेशनल फेले कब अड़ाप्ट किया था 22 जुलाई 1947 को अड़ाप्ट किया था नेशनल अंथम कब अड़ाप्ट किया था 24 जैन 1950 यानी 24 जैन 1950 को हमने नेशनल अंथम अड़ाप्ट किया था नेशनल सांग कब किया था 24 जैन 1950 को हमने नेशनल सांग को अड़ाप्ट किया था यह कुछ ऐसे प्रेजिडेंट आफ इंडिया राजिंदर परशाजी को क्या बोला कि एलेक्टिड रम 24 जनवरी 1950 को राजिंदर परशाजी को फास प्रेजिडेंट आफ इंडिया क्या किया एलेक्ट किया और कितने सेशन वे कनिशोंट असेम्बली के कितने सेशन वे थे स्टेंट बनाने में जो आपने कितने कंट्रीज में हम लाना ता कितनी कंट्रीज में हमारी में कर अटरा थे 24th, 1950, the constituent assembly held its final session, यानि, 20 January 1950 को constituent assembly का final session, यानि, आखरी session, 20 January 1950 को हुआ था, 26 January 1950, the constituent assembly had implemented, 26 January 1950 को हमारी constituent assembly implement की गई थी, लेकिन, 26 November 1949, it was approved, adopted, यानि, जब ये constituent assembly का काम खतम हो का बहुत है, 26 November 1999 का का काम, constitution को बनाने का काम खतम हो था, उस time पे क्या होता है, approve ही थी, मतलब, adopt हो थी, इसका मतलब ये होगा, ये sign होगा था, कि याब ठीक है, यही हमने constitution apply करनी है, implement यही करनी है, लेकिन उस दिन को Republic Day नहीं मनाएगा है, क्यों नहीं Republic Day बनाएगा है, Republic Day कब बनाएगा, 26 January 1950 को, क्यों, मैंने बोला था कि 26 January 1930 को परना सवराज़ डे बनाएगा था, यहने complete independence day celebrate तब किया था, उसी के कारण, उसी के बेस मान के, उसी दिन को celebrate करते हुए, ये 26 January 1950 को ही हमने क्या किया, Republic Day को celebrate किया, यही हमने अपनी constitution को implement किया, यही वज़ा है, परना सवराज़ डे बस याद रखने है, 26 January 1950 परना सवराज़ डे सरी है, कमिटी मेंने बोला था कि कौन-कौन कमिटी बनी था कि कौन-कौन कमिटी बनी था कि पास कितनी कमिटी के चेर्मेन बने थी, तीन कमिटी के चेर्मेन बने थी, कौन-कौन सी कमिटी के चेर्मेन बने थे, Union Power Committee के, Union Constitution Committee के और State Committee के चेर्मेन बने थे, उसके बाद, सरदार वला भाई पर टेल कितनी कमेटी के हैड बने थी चेर्मेन बने थी कुछ भी आ सकता है वरुसानी कि आप बताओ जम सरदार वला भाई पर टेल कितनी कमेटी के चेर्मेन बने थी आँसर होना चाहिए टू अब अगर पूछेंगे कि किस किस कमेटी का चेयरमेन सरदार वला भाई पटेल जी थे कौन कौन से हैं वह प्रोवंशेल कानेश्टिटिचुशनल कमेटी के चेयरमेन सरदार वला भाई पटेल थे यहां से आगे आज हम कांटिन्यू करेंगे अच्छे, उसके बाद, डाक्टर राजिंदर पच्छाजी के पास कितनी कमेटी थी, रूला प्रिसेजर कमेटी और स्ट्रिंग कमेटी के चेर्मेन कौन बन थे, डाक्टर राजिंदर पच्छाजी थे, कितनी कमेटेंग के चेर्मेन बने थे दो, कौन को से रोल अप्रोचेजर कमेटे और सिट्रिंग कमेटे के चेर्मेन डौक्टर रजी अरभण परचाज जी बने थे उसके बाद सबसे इंपल्टेंट वन जहासे क्वेस्चन अमोमन पोछा जाता है कि drafting committee के chairman कूण थे scope हमारी drafting committee के chairman major committee को अपने नहीं देखने है बस यह याद रखो कि drafting committee के chairman को थे डाक्टर बीहमराव medical, अब drafting committee के member हम आगे भी करेंगे drafting committee कब बनाई गई थे, यह याद रखने है drafting committee के chairman कोण थे? बीमराफ अमेटिकर जी थे और डाफ्टिंग कमेटी को बनाया कब था ये याद रखना है डाफ्टिंग कमेटी को बनाया कब था बीमरा अमेटिकर जी थे याद रखना है कि कि गएकुई से लिए पार और डाफ्टिंग को देन रखनें उसके बाद इप ही ये याद रखना कीमेटी और लकाद के जी नहीं मिर्ग मैं काना था एंना नी पास्तने पूसल लंच को आप्ने को सहुआज्ट क करेंग मीमंबर, पहले तो याद रखने अप कितने साइवनध के वंबर, बस उन उसके बाद ये भी क्वश्चन आशे क्वेस्डे कौन कौन लाफनेंगक अमेडिकर के मिम्बर थे ? एक. उसके बाद मिम्बर कॉन थे गोपाल स्वामी हेंगर क्या थे ? मेंबर थे एक, उसके बाद अलादी कृष्णा सवमी आयर ये भी मेंबर थे, के मुन्शी ये भी मेंबर थे, उसके बाद बी-ल मेंटोर को रिजाइन के इले हल्थी के वाज़े से महदू ने क्या किया था, रिपलेशन, इनकी जगा कोन आय थे, महदू, महदू जी आय थे, क मेंबर थे, किसके डाफ्टिंग कमेटी के याद रखने है, साथ मेंबर, यह याद रखने है, यहाँ से क्वेस्चन आने के चांसे बहुत ज़्यादा है, कि डाफ्टिंग कमेटी के मेंबर कौन थे, यह याद रखना था, बीहमराव अमेडिकर जी, डाफ्टिंग कमेटी क यहां जो हमाइब उसके बाद अंडोधिक न मेंपार्च इंपार्टेयवठ इन बंतुटियुशन शुटिय। आप बताओ जिस टाइम पे इंडियन कनेस्टूशन फिर साइन हुई थी इंडियन कनेस्टूशन पे साइन हुआ था उस टाइम पे कितने मेंबर मुझू थे ? क्या याद्र आप कितने रहें थैं? 299 मैंने बोला था Constitutional裡面 में में थैं कि 299 अब जब Constitutional पर Sign हुआ तो उस टायम पर कितने Member मोजुद थे? आपका ये answer होना चाहे 284 Member वहाँ पे present थे जिस टायम पे हमारी Constitutional पर Sign हुआ था ये यादक था जो भी the constitution is adopted on November 26th 1949 container prehambles ये भी important है यहां से कि जब constitution बना था constitution का काम याने adopt किया गया था 26th November 1949 26th November 1949 को जब हमारी constitution adopt हुई थी उस time पे हमारी constitution के हमारी constitution का prehambles कैसा था मतलब article कितने थे schedule कितने थे और parts कितने थे important one सबसे important article कितने थे 395 मतलब 395 क्या थे article थे 8 क्या थे schedule थे और 18 क्या थे part थे क्या थे 395 क्या है हमारे article थे art क्या थे schedule थे routine क्या थे part थे ठीक आप ऐसे भी याद रख सकते हो क्या 49 अच्छा था रहा याद रखना है बश्चा था रहा पहले क्या है पहले है article उसके बाद क्या है schedule उसके बाद है parts अज क्या थे आप धूस्चा रहा है याद रहा है आज रहा है याद रखाओ article क्यते थे 395 schedule क्यते थे 8 parts क्यते थे 18 याद रखना है उसके बाद इंपरा। कान्स्인이ट नजा टॉष्षिन है डाप्ट मैंने ये बोला हुआ, आज कितनी है ये इंपार्टन भी आज कितनी है इप्रशितने है, ये असा Alexandria आज बाराटन करना आज 494, ये आप चेक खुद भी करना गुगल पर सर्च करना है कि आज कितने हैं, जाने कि मैंने सर्च किया है, तो 94 आर्टिकल से हैं, 12 शुडूल हैं और 25 पार्ट से हैं, कितने हैं, यहां याँ आपने अड़ करना है, जाने कितने हैं, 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 जाने कितने हैं करण सिपने प्रेंब के चोळाने केया है अजने प्रेंब पर बाड़े मुंवाथ उसी प्रेंब को उसे औरी कर्मनध कीया था? आंसर क्या होना चाहे कि अधर प्रेम्बल वाच इनेक्टिड आफ्टर क्या मैंने क्या कॉच्छन पुछा कि आप बताओ कि जब हमारी कानेटविशन इनेक्ट हुई थी मतलग लागू हुई थी क्या उसी टाइम पर प्रेम्बल भी इनेक्ट हुआ था कि लागू भाथ था तो आनसर क्या होना जा बड़ा वाला no क्या no यह जब पूरी कॉर्डिश्टेश्टाइशन को क्या किया था implement अच्छी तरह किया गय था उसके बाद प्रीमबल को enact کیया गया इसका मतलब पहले constitution, उसके बाद preamble आया है, यह याद रखने है, important question यहां से बनते है, question मतलब कहां से question, इननी चीज़ों से बनते हैं, जो exception cases होते हैं, यहां confusion हो सकते हैं, अब बता हमें, हमें यह पता कि objective resolution is a, preamble is a modified version of objective resolution, और हम यह सोचेंगे अपनी जगा कि शायद पहले pre resolution को implement के गाई, यह न, लेकिन नहीं, पहले का, पहले का, हम यह बूलेंगे कि पहले किसको preamble को implement किया होगा, उसके बाद reconstruction को, लेकिन नहीं, ऐसा नहीं है, कि ब developers도 क्ली कおい को यहां तक आपको समझाय होगी सills . आप हम जए विल्जाज और रोशनी ढालते हैं क्वेहम राव एमड Ad법 actual जी को क्या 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 कारते हैं एक तो पहला है, फादर अव दे इंडियन कनुशिशन, फू इस दा फादर अव इंडियन कनुशिशन, आंजर होना चाहे, बिहमरव अमेड कर जी, फू इस नौन एद बृय्ट, ब्रिल्यन, सृरी, ब्रिल्यन राइटर, brilliant writer किसको कहा जाता था answer होना चाहिए बिहमरव अमेड़कर जी तो ठीक, उसके बाद constitutional export किसको कहा जाता है answer होना चाहिए बिहमरव अमेड़कर जी को, ठीक, यहां तक undisputed leader of schedule caste undisputed leader of schedule caste कौन है बिहमरव अमेड़कर जी ठीक, उसके बाद cheap architect of Indian constitution कौन है बिहमरव अमेड़कर जी also known as the modern manu, क्या also known as the modern manu यह याद रखने है किनके नाम में से इसको जाना, बिहमरव अमेड़कर जी को जाना जाता था, father of Indian constitution, brilliant writer constitutional expert undisputed leader of SC cheap architect of Indian constitution, और modern manu के नाम से जाना जाता है किसको बियार अमेड़कर जी को अब यहां तक आपको समझाई होगी है मैंने यह भोला था आपको मैंने पहली किया तो हमारी constitution का बैटम यह adopt होई थी 26 नॉम्बर 1940 यहां constitution है, कौन-कौन से article implement होए थे उस टाइम पे, यह होगी है को थोड़ी बहुत उसके बाद 26 नॉम्बर 26 जनॉम्बर 1950 को पोरी हमरी constitution जो बागे रहा था तो major major part 26 नॉम्बर 1990 को implement होई थे लेकिन minor minor part और major part का होई थे 26 जनॉम्बर 1950 को और यहां implement होई थी यहां approve होई थी कहां? यहां होई थी यहां क्या होई थी? यहां होई थी approved approved और adopted यहां थी approved और adopted काभ? 26 नॉम्बर 19 नॉम्जा याद रखना है यहां होई थी approved और adopted यहां रखना है approved and adopted यहां पे date याद रखना हो 26 नॉम्जा इंपलीमेंट काभ होई 26 November 1950 को क्यों मैंने बोला था कि पुर्णा सावराज़ दे on the samday 26th in January 1930 को हमने क्या किया था पुर्णा सावराज़ दे celebrate किया था ये बोला था ये मैंने लिखा ये आपको ठीक और ये ही है कुछ आज का नस्चूशन खतम होता है तो इसके लिए इसके बाद में आपके लिए I am secure लाओंगा ताकि आपकी practice अच्छी से हो जाए आपको repeat भी इंचला मैं ही कराओंगा ओके थैंक यू Allah हाफिज